हेलो दोस्तों आप सभी को मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है तो आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम इस तोरण को step by step सीखने वाले है तो चलिए पूरी वीडियो में बने रहे इसे step by step सीखेंगे अगर आप चैनल पर नाए हो तो चैनल को सिब्सक्राइब कर ले और ब यह तोरण पटी बनाने आता होगा बहुत ही असान है double crochet से बनाया गया है total हमने 14 double crochet लेकर बनाया है आप अपने ही सबसे भी पटी के चोड़ाई ले सकते हैं और total line 102 है तो चलिए इसमें design बनाकर दिखाते हैं यहां से तीन चैनल लेंगे और तीन double crochet बनायेंगे total 4 double crochet होगा फिर तीन चैनल लेंगे और एक line छोर के तोरण पटी की एक line छोर के दूसरे line से चार double crochet बनायेंगे फिर तीन चैनल लेंगे एक line छोरेंगे और दूसरे line से 4 double crochet बनायेंगे तो इसी तरह से हमें same pattern में इस line को complete करके लेना है इस तरह का design total एक cabin design बनेगा तोरण पटी का line हमारा 102 है आप अपने gate के हिसाब से इसे बनायेगा तो इसी तरह से पूरा complete कर लेंगे तो चेलिए इसे पूरा बना कर दिखाते हैं friends तो इस तरह से हमने पूरा बना लिया है और एक design भी बना लिया है देख सकते हैं इस design को बनाने के लिए हमें 17 design की जरूरत हुआ है तो इसी तरह से हमने 17 design में बनाया है तो आप भी 17 design में बनायेगा चलिए मैं इसे बना कर दिखाते हूं फिर एक design को यहां से एक chain को छोड़ेंगे और यहां से start करेंगे यहां से start करेंगे एक chain छोड़ेंगे बीच में तीन चैन लेंगे और तीन डबल क्रोशेट पनाएंगे फिर तीन चैन लेंगे चैन डबल क्रोशेट पनाएंगे तो इसी तरह से टोटल छोड डिजाइन बना कर लेना है तो चलिए छोड डिजाइन बना लेते हैं यहां देख सकते हैं इसमें छे डिजाइन बना कर लिया है फिर बीजवाले डिजाइन बनाया है तो सेम पैटर्न में हमें बनाना है तो चलिए वीडियो में बने रहें देख सकते हैं इस तरह से हमने छे पैटर्न बना लिया है 12 च्बूद सी कि एक चैन को स्कीप करेंगे और इसके उपर से हमें हाफ सिंगल क्रोशेट बनाना है, इस बाले चैन से हाफ सिंगल क्रोशेट बनाएंगे, एक हाफ सिंगल क्रोशेट, दो, तीन, चार, इस चैन से दू लेंगे, पांच, छे, फिर नेक्स्ट चैन के उपर से, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बाड़ा, तेरा, चोधा, पंदरा, तो फ्रेंड्स, तीन डीजाइन के उपर से हमें टोटल पंदरा, हाफ डबल क्रोशेट बना कर लेना है, तोटल पंद्रा हाफ डबल क्रोशेट बनाना है, फिर बारच चैन लेकर, एक चैन सिंगल कर देंगे, और स्यम पर टर्न में रिपीट करना है, चलिए प्रुटू सेखरा कुछके परस्टा को बाल, रड़ुदू। तो फ्रेंड्स हमें सेम पैटर्न में रिपीट करना है तो चलिए 6 डिजाइन फिर से बना कर लेती है जैसा हमने इस साइड 6 डिजाइन बनाया है सेम इस साइड भी हमें 6 डिजाइन बना कर लेना है तो चलिए इसे पूरा कर लेती है तो हमने टोटल 6 डिजाइन बना लिया है तो चलिए इसका 3 लाइन देखते है फिर से तिसरे लाइन में हमें 4 चैन लेना है और टर्न कर लेना है यहां से और इस चैन के अंदर से फिर से हमें 4 डबल क्रोशेट बनाना है चैन डबल क्रोशेट बनाने के बाद यहां तक बनाएंगे सेम पैटर्न में तो देख सकते हैं यहां पर घट गया इस साइड से तो टोटल 5 डिजाइन बना है एक डिजाइन हमें जो हमने 12 चैन लिया है उसके अंदर से परतिक टाइम एक एक डिजाइन बढ़ा कर लेना है ताकि हमारा डिजाइन घटे न तीन चैन लेकर यहां से चार डबल क्रोशेट बना कर एक डिजाइन बना लेंगे तो परतिक लाइन में हमें 6 डिजाइन बनाना है और फून हमें 12 चैन लेना है एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, बारा चैन लेना है फिर से हमें हाप सिंगल क्रोशेट बनाना है पंदर सिंगल क्रोशेट के उपर से हमें इस बार दो कम करके लेना है यानि तेरा हाप सिंगल क्रोशेट बनाना है पर तेक बार हमें दो-दो सिंगल क्रोशेट को घटा कर लेना है तो दो कम करके बनाएंगे और सेम पैटरन को रिपीट करना है बहुत ही सिंपल डिजाइन है अगर आप क्रोशेट चलाना जानते हैं तो आप इसे एजली बना लेंगे तो पर तेक टाइम हमें दो-दो हाप सिंगल क्रोशेट को कम करके लेना है इसी तरह से हमें टोटल साथ लाइन बनाना है साथ भी लाइन में हमारा ये हाप सिंगल क्रोशेट तीन बनेगा और तीन बनेगा वहाँ से हमें स्टॉप कर देना है तो चलिए हम इसे पुरा बना कर लेते हैं आप वीडियो में बने रहें कर दो गुरा बने है कर दो कर दो कर दो कर दो तो सेम पैटर्न में बना कर लेना है इसी तरह से इधर से एक एक टिजैन बढ़ेगा और इस साइट से घटेगा सेम पैटर्न में बना लेना है तो चलिए इसे पूरा कम्प्लीट करके लेती है आई होप आप अच्छे से समझ गए होंगे तो देख सकते हमने इस तरह से टोटल साथ लाइन बना कर लिया है और बीच में जो हमने हाप सिंगल क्रोशेट बनाया है वो हमारा घट गया है पर तेक लाइन में दो दो हाप सिंगल क्रोशेट घटा है तोटल साथ लाइन है अब यहां से हमें अटाइच कर देना है साथ लाइन बनाया है अब इसे जोर देना है जोर कर हमें सेम पैटर्न को बनाना है और डिजाइन पर तेक लाइन में एक एक डिजाइन घटेगा इसी तरह से हमें घटा कर ले लेना है यहां से अटाइच करना है इसके बाद सिधे डिजाइन बनाना है और पर तेक लाइन एक एक डिजाइन घटेगा झाल झाल तो स्यम पैटर्न में इसे पुरा बना लेना है तो देख सकते हैं इस तरह से हमने इसे पुरा बना कर लिया है एके करके घटा दिये है आई होप आपको यह तोरन समझ में आया हो और तीन चैनल लेकर यहां से अटेच कर देंगे दागा को नॉट लगा कर कॉट कर देंगे तो फ्रेंट्स इसी तरह से हमने दो पैटर्न बना लिया है और इस तोरन फट्टी में एक पैटर्न और बनेगा तो हमने तीन पार्ट में इसे बनाया है तो दो पार्ट हमने त्यार कर लिया एक पार्ट और बाकी है तो छेलिए इसे भी कंप्लीट करकर लेते हैं सेम पैटर्न में उसे भी पनाना होगा तो इस तरह से हमने सभी पार्ट को त्यार कर लिया है देख सकते हैं बहुत ही प्यारा डिजाइन है अब हमने हमने फॉश्ट पार्ट में चेन भी लगा लिया है तो चलिए यहां से सेटेंड पार्ट में आपको चेन लगाना पताते हैं यहां से स्टार्ट करेंगे स्टार्टिंग से चैनल लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आठ, नौ, दस यहां पर दस चैनल लेंगे और इसे अटेच कर देंगे यहां से फिर से एक, दो, तीन, चार, पांग, छे, साथ, आठ नौ, दस तास चलेंगे फिर इस होल से अटच कर देंगे, स्यम पैटर्न को बनाना है बहुत ही असान है फिर इसमे हमें जालर को लगाना है जालर लगाने की लिए आप अपने हिसाब से ओल को कट कीजिएगा और इसमें डाल कर बांध दीजिएगा तो चलिए थोड़ा इसमें अब जालर लगा लेते हैं पुरा कम्प्लीट करके तो फ्रेंड्स हमने पुरा कम्प्लीट कर लिया है और इसमें इस तरह से इस चैन के अंदर से हमने इस तरह से ओल को डालेंगे जालर के लंबाई अपने हिसाब से लिजेगा और यहां से बांद दीजेगा तो इस तरह से बांद दिया अब पटी का बॉडर बनाना है तो बॉडर बनाने के लिए भी हमने इतना बना लिया है देख सकती है और यहां से तीन चैनल लेंगे और यहीं पर दो डबल क्रोशेट बनाएंगे एक दो और तोरन पटी का एक लाइने स्किप कर देंगे छोड़ देंगे और दूसरे लाइन से यहां से सिंगल क्रोशेट से अट्राइच कर देंगे यहां से कर देंगे फिर तीन चैनल लेंगे एक दो तीन और दो डबल क्रोशेट पनाएंगे एक दो दो डबल क्रोशेट पनाएंगे फिर एक चैन को एक लाइन को छोड़ देंगे और दूसरे लाइन से सिंगल क्रोशेट से टाइच करेंगे सेम पैटरन को रिपीट करके इसका बौडर त्यार कर लेना है और फैनली हमारा तोरन बनकर त्यार हो जाएगा तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक करना न भूले आप लोग वीडियो देख लेते हैं लाइक नहीं करते हैं तो फ्लीज लाइक कर दिजिये और अपने दोस्तों के साथ सेर जरूर कीजिये और कमेंट करके बताएए कि ये कैसा लागा वीडियो आपको मेरे चैनल पर हमेशा नए डिजाइन में तोरण देखने को मिलता रहेगा चलिए इसे पूरा कंप्लीट करके लेते हैं तो देख सकते हैं तो फैनल यह तोरण पुड़ा बनकर त्यार हो गया है आई हो आपको यह तोरण पसंद आया हो और अगर आप क्रफ्स से चलाना जानते हैं तो आप इससे आसानी से बना लेंगे, बहुत ही इजी है, पुरा डिजाइन देख सकते हैं, यहाँ पर, चलिए, पुरा उपिन करके दिखा देते हैं, तो यह डिजाइन कैसा लगा, कमेंट करके जरूर बताना, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, एक नए डिजाइन के साथ, थैंक यू,